तो आज मैं आया हूं एक और बहुत यूनिक वीडियो के साथ यूनिक इसलिए क्यूंकि पहले मैंने आपको एक दो वीडियो पहले ही S3 Plus के मॉडल के बारे में डिटेल रिव्यू दिया था और आज जो हम जानने वाले हैं कि जो S3 Plus से पहले वेस मॉडल आया करता था S5 उसमें और S3 Plus में आपको क्या चेंजिस जो हैं वो देखने को मिल जाते हैं सो बेसिकली इसमें चार से पांच ऐसे फंक्शन हैं जिसमें में चेंज किया गया है और जिसकी वज़े से ये कार आपको थोड़ी की डिफरेंट मिल जाती है और प्राइजस में भी अगर हम बात करें तो 60-70,000 का आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा अगर आप चैनल में फर्स टाइम आए हैं तो प्लीज लाइक ज़रूर करें वीडियो को एंड शेयर करें जास ज्यादा एंड सब्सक्राइब करे एक्स्प्लोरिंग देशी को एंड भी अपार्ट आफ देशियन्स फैमिली तो लेट्स गेट सार्टेट स्प्लाण में जो प्र आपर में पार डिफरेंश जाए यहां पर का अपको बट्रेट में आपको जो है तो बट्रेट कहलर का देखने को मिलेगा जबकि आपको एसफाइब में जो है बोडी कलिया पूरा देखने को मिल जाता है और वही उसके साइद body cladding वगेरा भी आपको proper इसमें body color ही देखने को मिलेगी जबकि S3 plus में आपको यहाँ पे सब जो है complete matte ही provide किया जाता है तो यह काफी सही है and जो second main difference देखने को मिलता है कि इसमें आपको wheel caps provide कि जाते हैं S5 में and जो S3 plus है सब्समें wheel caps आपको नहीं मिलेंगे तो normal just rims ही आपको देखने को मिल जाते हैं third difference यहाँ बात करें तो S5 में आपको यहाँ पे step on path provide किया जाता है जबकि अगर हम S3 plus की बात करें तो उसमें आपको step on path नहीं provide किया जाएगा तो एक और अगर हम major बात कर लें तो यहाँ पे सबसे जो बड़ा difference है कि यहाँ पे जो यह वाली S5 है इसमें आपको 140 horsepower मिल जाती है 2.2 जो इसमें turbo charge engine provide किया जाता है mhawk जबकि S3 plus में आपको 120 horsepower provide की जाती है तो 20 horsepower जो है इसमें आपको जादा देखने को मिलेगी as compared to S3 plus तो यह जो है एक power में थोड़ा बहुत difference आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा बाकि हम अगर ORVM की बात करें तो यहाँ पे again आपको यहाँ पे black piano finish में आपको देखने को मिल जाते हैं जबकि आपको S3 plus में यहाँ पे ORVM मैठ ही प्रोवाइड किये जाते हैं डोर हैं अगें सेम ही रहने वाले हैं इंटीर से अगर हम बात करें तो इंटीर में भी exactly same ही आपको मिल जाएगी बड़ जो S3 plus है उसमें आपको power windows जो है वो डोर की साइड नहीं प्रोवाइड की जाती है आपको यहाँ पे सेंटर में प्रोवाइड की जाती है जबकि इसमें आपको वहाँ पे डोर वाली साइड आपको proper power windows देखने को मिल जाएंगी तो यह भी यहाँ पर प्रॉपर आपके हर सीट के लिए यहाँ पर अलग से power windows के option भी दिये गए हैं तो अगें कि बैक सीट के लिए आपको भी यहाँ पर अगें देखने को मिल जाएंगे तो यह भी एक ओर डिफरेंस जो है आपको मिल जाता है S3 plus और S5 में और सीट सब कुछ सेम है बाकी अगर रियर से बात करें तो अगें रियर का बंपर भी आपको यहाँ पर बोडी कलेड मिलता है जबकि उसमें मैट प्रोवाइड किया जाएगा सेंसर और रिफलेक्टर सब कुछ सेम ही है बैक से भी कुछ ज्यादा खास डिफरेंस आपको न वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक ज़रूर करें और शेयर जाद से जादा इसे करें बाकी जो है मैंने मैक्सिमूम इसमें कवर आउट करने की कोशिश की है जो जो इसमें आपको डिफरेंस में मिल जाते हैं S3 प्लस and S5 मॉडल में ज 12,90,000 के करीब जो है एक शोरूम मिल जाती है जबकि S3 प्लस जो है 12,26,000 के करीब मिलेगी ऑन रोड प्राइज की भी अगर हम बात कर लें इंशोरेंस बगार नाट योफी सुएरा डाल के तो S3 प्लस आपको जो है वह 14,20,000 के करीब मिलती है और S5 जो है 14,80,000 के करीब तो प्राइज में भी इस टाइप का डिफरेंस एकने को मिल जाएगा अगें अगर आपको वीडियो थोड़ी सी पसंद आई है और काफी इंफोर्मेटिव लगी है तो प्लीज लाइक ज़रूर करें शेयर करें जाज से आदा एंड सपोर्ट करें एक्स्पोर्रिंग देसी को इस आद बुर्टन शेयर कर सकते हैं तो थांक्स बिंगा पार्ट आफ देसियन फैमिली और मिलते हैं किसी और नहीं वीडियो में तिल देन बाँ बाँ बी कूल बी हापी एंज्ण एर लाइफ और कोई कोई कोरी आइ तो कॉमेंट जरूर कीजिए कर दो कर दो